Welcome back साथियों, आप सबों का स्वागत है आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल पे। JSSC pgt English की तैयारी करने वाले सभी साथियों का पुनः मैं स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में जो है JOHN KEATS, आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे JOHN KEATS से रिलेटेड फैक्ट्स, उनसे रिलेटेड बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गवाए। हाँ, जो हमारे साथी नए हैं चैनल पे, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए पॉइंट वाइज हम लोग डिस्कस करते हैं JOHN KEATS के सभी फैक्ट्स के ऊपर। तो बहुत सारा मैंने पॉइंट तैयार किया हुआ है आपके exam point, point of view से, जिससे कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला हम लोग डिस्कस करते हैं पॉइंट को। He was born on thirty first October seventeen ninety five. उनका जन्म कब हुआ था? तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1795 को मूरगेट में। ये सब क्वेश्चन आते हैं इस तरह के, तो मैंने इस तरह से क्वेश्चन तैयार किया उनका। नेक्स्ट है डायड, डायड ऑन 23 फरवरी 1821 को JOHN KEATS की डेथ हो गई थी। अब नेक्स्ट हम लोग डिस्कस, डिस्कस करते हैं ENGLISH पोइट। सबसे पहले तो ENGLISH पोइट थे, ऊपर से वो रोमांटिक एरा के पोइट थे। रोमांटिक एरा, रोमांटिसिज्म जब आए, एक्चुअली उन्होंने ही रोमांटिसिज्म जो है वो डेवलप किया था। वो जो एक मूवमेंट चला था उसमें वो उनका योगदान बहुत ज़्यादा था। और भी पोइट्स थे लेकिन उनमें JOHN KEATS प्रमुख थे। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं, second generation of romantic poet with Lord Byron and P B Shelley. देखिए रोमांटिक पोइट में JOHN KEATS का अहम योगदान था, लेकिन इसके पहले लॉर्ड बायरन और पी बी शैली ने भी बहुत ज़्यादा काम किया था रोमांटिक मोमेंट के ऊपर में। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं, ही डाइड ऑफ टाइबर, ट्यूबरक्लोसिस। ये ट्यूबरक्लोसिस के कारण इनकी डेथ हो गई थी, जिसको आप शॉर्ट में टीबी बोलते हैं, ट्यूबरक्लोसिस। टीबी जो है इनके पूरे फैमिली को काफ़ी ज़्यादा परेशान किया, जिसमें इनकी डेथ हो गई थी। और दोस्तों आपको बता दूं कि सिर्फ 25 इयर्स में JOHN KEATS की डेथ हो गई थी, और 25 इयर्स में ही वो काफ़ी एक्सट्रीम लेवल तक पहुंच गए थे राइटिंग में। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं फेमस वर्क्स। इनका फेमस वर्क्स आप देख सकते हैं, ode to a nightingale, ode on a Grecian urn, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त फेमस है, बेस्ट ऑफ बेस्ट जिसको कहा जाए तो ode on a Grecian urn. Next है sleep and poetry. Next on first looking to Chapman's Homer, लाजवाब है। वो होमर को पढ़ना चाहते थे। देखिए उनकी कविता है on first looking into Chapman's Homer. अब कभी मौका मिले तो आप ज़रूर पढ़िएगा on first looking into Chapman's Homer, मज़ा आ जाएगा।
नेक्स्ट है ही कंपोज ओनली 54 पोएम्स। उन्होंने सिर्फ 54 पोएम्स को ही कंपोज कर पाए थे JOHN KEATS ने, और सिर्फ इतने ही से पोएम में वो काफ़ी, उनका लिखने का जो स्तर है काफ़ी लाजवाब रहा था, बहुत ही आ, आगे चले गए थे वो। A thing of beauty is a joy forever, famous line है JOHN KEATS का। जहाँ पे भी इस लाइन को देखें तो समझ आए JOHN KEATS ने इसे लिखा है। A thing of beauty is a joy forever. Next है his first poem the sonnet, the sonnet O solitude. उनकी पहली पोएम जो है वो ये है <clears throat> O sonnet O the sonnet O solitude, 1816 में वो पब्लिश हुई थी, उन्होंने लिखी थी। नेक्स्ट है his first odd, उनका पहला जो ऑड है वो लिखा था उन्होंने 1819 में, जो ऑड टू साइके था, है ना। चलिए आगे बढ़ता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि सारे पॉइंट सब समझ पा रहे हैं। नेक्स्ट है लास्ट पोएम, उनका लास्ट पोएम आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कुछ लाइंस लिखे हुए हैं उसके पोएम, उनके पोएम्स के। Bright star would I were steadfast as thou art, उनकी लास्ट पोएम है। चलिए नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं उनके फादर जो है वो थॉमस कीट्स थे और उनकी माँ जो है वो फ्रांसिस जेनिंग कीट्स। थोड़ा सा नाम उल्टा हो गया है तो समझ आए, फादर उनके थॉमस कीट्स और उनकी मदर जो है फ्रांसिस जेनिंग कीट्स। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं वाइफ जो थे उनके वो फैनी ब्राउन, फैनी ब्राउन से वो लव करते थे JOHN KEATS. नेक्स्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं he is called a sensuous poet. देखिए ये वर्ड जो आ गया ना JOHN KEATS के लिए परफेक्ट वर्ड है, सेंसुअस पोएम। मतलब उनके पोएम आपके रूह तक पहुंच जाती थी, पहुंच जाती थी और पहुंच जाती है, यानी आपके सेंसेस जो हैं उस उनके पोएम को फील कर सकते हैं। Next, he use to write Petrarchan and Shakespearean sonnet format. वो ज़्यादातर लिखते थे पेट्रार्कन और शेक्सपियरियन सोनेट फॉर्म में वो लिखते थे पोएम्स को, है ना। Next, Charles Brown was Keats best friend. अब ये क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त है। चार्ल्स ब्राउन जो थे वो JOHN KEATS के बेस्ट फ्रेंड थे, चार्ल्स ब्राउन, उन्होंने काफ़ी मदद करी इनकी। नेक्स्ट है his influence was Milton. Actually Milton को जब उन्होंने पढ़ा तो मिल्टन से काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए थे John Keats. Next, Giacomo, Giacomo da Lentini invented the sonnet. यहाँ पे एक क्वेश्चन मैंने अंदर डाला है ये वाला, ग्याकोमो, यदि मैं सही उच्चारण कर पा रहा हूँ, ग्याकोमो डा लेंटिनी, इन्होंने सोनेट को जो है डेवलप किया है, इन्होंने सोनेट को ही इन्वेंट किया है।
नेक्स्ट है Keats was dedicated to opium. वो ओपियम से जो है, ओपियम से वो काफ़ी ज़्यादा एडिक्टेड थे, सॉरी एडिक्टेड थे, वो ओपियम से वो एडिक्टेड थे। He was the eldest of five siblings, पांच भाई बहन में से सबसे बड़े थे JOHN KEATS। नेक्स्ट है हिज स्टेप फादर, उनकी माँ ने भी बाद में मैरिज कर लिए थे, जो उनके स्टेप फादर थे विलियम रॉलिंग्स, उनके स्टेप फादर थे JOHN KEATS के। His, his headmaster Charles Crown Clark, ये नाम आप ज़रूर याद रख लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चार्ल्स, अ, क्राउन क्लार्क जो है, उन जो हेडमास्टर थे, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इनकरेज किया JOHN KEATS को, उन्होंने हेल्प किया इन, अ, JOHN KEATS को। नेक्स्ट है he wanted to be a surgeon, वो एक सर्जन बनना चाहते थे। बहुत दिलचस्प वाक्य है कि वो एक सर्जन बनना चाहते थे और बिल्कुल वो जो होता है कोर्स उसके बिल्कुल लास्ट में जो है उस सर्जन की पढ़ाई को छोड़ दी और पोइट्री लिखने चले गए। बहुत ही रोचक। His Isabella और the Port of Basils publish in 1818 based on Boccaccio. देखिए बोकेसियो पर उन्होंने ये पोएम लिखी थी जो कि 1818 में पब्लिश हुई थी। <clears throat> चलिए नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस करते हैं। He dedicated his poems to Leigh Hunt. Leigh Hunt एक बहुत बड़ा नाम है दोस्तों, बता दूं JOHN KEATS के लिए। JOHN KEATS ने अभी पोएम्स को जो है ले हंट को डेडिकेट किया हुआ था। Next, his La Belle Dame sans Merci is a lyrical ballad. ये जो उनकी है, अ, पोएम, एक लिरिकल बैलेड है। ला, La Belle Dame sans Merci lyrical ballad है। चलिए तो ये, अ, कुछ पॉइंट्स थे JOHN KEATS के फैक्ट के ऊपर। So thanks for watching, wait for the next video.